Chosen such that the speed of light in vacuum is unity. ये जो क्वेश्चन होते हैं न्यूमेरिकल्स, इनमें सबसे पहले आपको जो डेटा है वो आइसोलेट कर लेना चाहिए। इसमें आपको उसने स्पीड ऑफ लाइट वैक्यूम में दी हुई है यूनिटी। यूनिटी का मतलब होता है वन। ये एक चीज़ है, इसको हम अलग से नोट कर लेते हैं। Given the speed of light is one unit per second. उसके बाद what is the distance between sun and earth, ये उसने मुझसे पूछा है, तो इसे I will mark it as a question mark कि मुझे ये चीज़ चाहिए। आगे in terms of the new unit if light takes 8 minutes and 20 seconds to cover this distance. जो लाइट है वो इतना टाइम लेती है, तो मुझे ये जो दूसरी चीज़ है वो ये दी हुई है, मुझे ये टाइम दिया हुआ है कि अर्थ और सन के बीच में वो कितना टाइम लेती है। सो, इस चीज़ को भी मैंने नोट कर लिया, time to cover is 8 minutes 20 seconds, जो 500 सेकेंड्स बन जाता है। ये बात हो गई यहाँ तक क्लियर। मेरे पास सिर्फ ये दो डेटा अवेलेबल हैं और मुझे चाहिए डिस्टेंस। सबसे पहले तो बेसिक थिंग होती है कि क्या डिस्टेंस, स्पीड और टाइम में कोई कनेक्शन है? बिल्कुल है। जो कनेक्शन है वो है कि distance is speed into time. अब इसको डाल दीजिए ये और ये इस फॉर्मूले में, ये आपका ये बन जाता है। कैलकुलेशन के बाद 500 यूनिट्स आपका आंसर आ गया। जहाँ तक फिजिक्स का सवाल है, क्वेश्चन ऑफ फिजिक्स, सॉरी, जहाँ तक कैलकुलेशन का सवाल है या आंसर निकालने का सवाल है या मैथमेटिक्स का सवाल है, वो तो ये ठीक है, लेकिन ये चीज़ अकेली फिजिक्स में चलती नहीं है। जब आप फिजिक्स में एग्ज़ाम देने जाते हो, ये कुछ मार्क्स इसके होते हैं, लेकिन कुछ मार्क्स इनके भी होते हैं अजम्पशंस के, कि आपने एज्यूम क्या किया। क्योंकि देखिए जो भी है आप इसका जो भी कैलकुलेशन कर रहे हैं उसमें काफ़ी चीज़ें गोलमोल एजम्पशंस हैं। मैं आपको बताता हूँ क्या क्या हैं, आप देखना उसको, उनके बिना ये आप इसको निकाल ही नहीं सकते थे। पहली एजम्पशन है कि speed of light is in terms of seconds. मुझे कौन बताएगा कि यहाँ कहाँ लिखा है कि जो स्पीड उसकी वन जो दी हुई है वो आवर में दी हुई है, मिनट्स में दी हुई है, सेकंड्स में दी हुई है। यहाँ पे तो क्वेश्चन साइलेंट है। तो सबसे पहले ये अजम्पशन। दूसरी अजम्पशन है कि उन्हें, उन्होंने मुझे जो स्पीड दी है वो स्पीड दी हुई है वैक्यूम में, लेकिन अर्थ और सन के बीच में तो इनके एटमॉस्फेयर भी आ जाते हैं, तो वैक्यूम कहाँ पे है? तो ये अजम्पशन जो है, earth and sun are assumed as points with atmospheres of zero thickness. ये जीरो थिकनेस क्यों मानी जा सकती है? क्योंकि इनके बीच का डिस्टेंस इतना ज़्यादा है कि वो जो थोड़ा सा लेयर है एटमॉस्फेयर का वो निगलेक्ट किया जा सकता है। इन अजम्पशंस के डिटेल्स और सारा कुछ वो आप मेरे ब्लॉग में जो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है लिंक, वहाँ जाके आप उसको पढ़ लीजिए, वहाँ आपको लिखने का तरीका भी आ जाएगा। Thank you.